नमस्कार दोस्तों आज हम डिसकेशन करने वाले हैं सन फार्मा स्टॉक के बारे में तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ करीबन 1% की तेजी हमें देखने को मिली है बात करें थ्रियावर चार्ट की यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लगातार एक डाउन फॉल हमें देखने को मिल रहा था लेकिन अभी एक सपोर्ट स्टॉक ने लगाया है यह सपोर्ट है करीबन 960 रुपीज का इस सपोर्ट का आपको ध्यान रखना है देखें जिस परकार से तेजी वापस आ रही है अगर यही रिकवरी पर करार रहती है आने वाले ट्रेडिंग सेशन्स में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है 1000 रुपीज 1025 तक के टारगेट भी अचीव होते हुए सन फार्मा स्टॉक में नज़र आएंगे तो अगर आपके पोटफोलियो में सन फार्मा शामिल है कंटीनियो होल्ड करें और इन लेबल्स पर अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो दिखिए एक शांदार बाइंग का मौका यहाँ पर जल्द ही बन सकता है एक रेजिस्टेंस लेबल है करीबन 1023 रुपीज का जैसे ही इसको स्टॉक ब्रेक करेगा एक शांदार बाइंग का मौका ज़रूर बन सकता है लेकिन अभी केवल weight and watch की strategy अपना कर चल सकते हैं supports का ध्यान रखें stop losses लगा कर जरूर चलें तो यही strategy आपको उपनानी है sun pharma stock में आप चाहें तो अपनी खुद की analysis, खुद की research जरूर करके चल सकते हैं तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद